किसी संजीवनी बूटी से कम नहीं है यह चीज, अगर कहीं मिल जाए तो तुरंत घर ले आना, दोस्तो नमस्कार, घरेलू चिकिस्तक चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है, मैं हूँ महिश्चर्मा, दोस्तो भारत देश में आयूरवेद प्राचिन समय से ही काफी मना जाता रहा है, पुराने समय में आयूरवेद प्रद्दती से ही गंभीर से गंभीर बिमारी का इलाज किया जाता रहा है, आज भी बहुत से लोग अपनी गंभीर बिमारी से छुटकारा पाने के लिए आयूरवेद की श्रण लेते हैं, आज हम आपको ऐसी जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि गंभीर से गंभीर बिमारीयों का इलाज करने में बहुती कारगर है, आप में से बहुत कम लोग ही मकोय फल के बारे में जानते होंगे, यह एक ऐसा फल है जो असानी से नदी के किनारे या हरी बरी जगाओं पर मिल जाता है, यह एक पाचन सम्मंदी, समस्या, आंतों में इंफेक्शन और निंद ना आना जैसी बीमारियों से जूज रहे हैं तो उसके लिए मकोई का सेवन काफी फाइदे मन्द होता है। अगर आप तोचा से जूड़ी समस्या से बीडित हैं तो उस इस्तिती में आपको मकोई के पत्तों को पीज़ कर रुभावी तस्तान पर लगाना चाहिए। कुछी दिनों तक लगातार करने से आपकी तोचा से जूड़ी समस्या समापत हो जाएगी। दस्त, दांत और कान के दर्द, गठिया, पत्थरी, पाइल्स और रधोंदी के इलाज में भी इसका उब्योग लाबकारी है दोस्तों। दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी इसे लाइक और शेयर जरूर करें और आगे भी इस तरह की जानकारी पाने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें।